फोटो तेरी बटुए मैं लाण ने फिरे बन।
ओके दोस्तों, तो कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में ना हम लोग सीखने वाले VN application में कुछ इस टाइप से स्टेटस कैसे क्रिएट कर सकते हैं। एंड गाइस आप लोग को पता होगा कि इंस्टाग्राम पे ना काफ़ी ज़्यादा इस टाइप से रील ना बहुत ज़्यादा वायरल चल रहा है एंड ट्रेंडिंग में चल रहा है। तो आपका भाई ना कुछ इस टाइप से रील्स को बताएगा कि कैसे आप लोग बना सकते हो एंड थोड़ा सा प्रोसेस हट के होगा, क्योंकि बाकी सब बता रहे हैं बिल्कुल अच्छे से नहीं बता पा रहे हैं, आप लोग अच्छे से समझ नहीं पा रहे हो की फ्रेम को कैसे यूज करना है एंड फोटो को कैसे अच्छे से ऐड करना है। तो आपका भाई इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बताएगा कि कैसे आप लोग स्टेटस को क्रिएट कर सकते हो एंड इंस्टाग्राम पे या फिर कहीं भी स्टेटस लगा सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट ही कर लेते हैं। एंड गाइस चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड लाइक शेयर कमेंट भी कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले आप लोगों को ना प्ले स्टोर से VN application को डाउनलोड कर लेना होगा। अभी गाइस डाउनलोड होने के बाद ना सिंपल से आप लोग यहाँ पे ओपन कर देना होगा। एंड गाइस ओपन होने के बाद ना आप लोग यहाँ पे देख सकते हो प्लस का ऑप्शन है, इस प्लस वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे, न्यू प्रोजेक्ट पे जाएंगे। एंड गाइस जिस भी फोटो पे आप लोग स्टेटस को क्रिएट करना चाहते हो ना उस फोटो को इजीली ऐड कर देना होगा। तो चलिए मैं कोई सा भी फोटो एक ऐड कर देता हूँ। एंड गाइस ऐड होने के बाद ना आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ओरिजिनल का ऑप्शन है, तो ओरिजिनल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। एंड गाइस यहाँ से नाइन बाई सोलह रेशियो रख लेना होगा। अभी गाइस रखने के बाद आप लोग को स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है, तो आप लोग को इस ब्लैक पार्ट को डिलीट कर देना होगा, ठीक है। एंड गाइस फोटो का रेशियो आप लोग को पंद्रह सेकेंड के आसपास में रख लेना होगा, जो कि मैं ईजिली रख लेता हूँ। ओके दोस्तों, तो आप लोग देख सकते हो मैं पंद्रह सेकेंड तक रख लिया हूँ अपने फ़ोटो को। अब गाइस इसके बाद आप लोग को एक ब्लैक स्क्रीन ऐड करना होगा, जो कि मैं लास्ट में बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है एंड कहां से आप लोग पूरा मटेरियल डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए मैं ऐड कर देता हूं। ओके गाइस, तो यहाँ पे देख सकते हो मैं ऐड कर दिया हूँ। ऐड होने के बाद गाइस स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है, तो आप लोग यहाँ देख सकते हो फील का ऑप्शन है, ठीक है। तो फील वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। एंड गाइस स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो क्रोमा का ऑप्शन है, ठीक है। तो क्रोमा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस वाले पार्ट को हटा देंगे। एंड गाइस इसको ऊपर वाले को सौ परसेंट रख लेना है एंड यहाँ से सेव कर देना होगा, ठीक है। तो अभी गाइस यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस टाइप से स्टेटस हो चुका है, ठीक है। अभी गाइस इतना होने के बाद ना सिंपल से आप लोग को क्या करना होगा, एक लिरिक्स ऐड करना होगा, ठीक है। लिरिक्स भी आप लोग को मिल जाएगा, कैसे डाउनलोड करना है वो भी बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ से लिरिक्स को ऐड कर लेते हैं।
ओके गाइस, इसको भी ऐड करने के बाद ना स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है तो यहाँ देख सकते हो फील का ऑप्शन है, ठीक है। तो फील वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा एंड स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है तो यहाँ देख सकते हो क्रोमा का ऑप्शन है, ठीक है। इस क्रोमा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको भी ऐसे रिमूव कर देना होगा एंड गाइस सौ परसेंट इसको रख लेना होगा एंड यहाँ से सेव कर देना होगा, ठीक है। अभी देख सकते हो ये लिरिक्स भी साथ साथ ऐड हो चुका है ईजिली। अब बारी है गाइस अपने फ़ोटो को ऐड करना, ठीक है। तो फोटो को कैसे ऐड करना है, हल्का सा इस वीडियो को हम चला देंगे। अभी गाइस यहाँ पे वीडियो आने के बाद ना आप लोग को अपने फ़ोटो को क्लिक करना होगा, ठीक है, यानी कि ऐड कर देना होगा। तो प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फोटो एंड वीडियो पे जाना है एंड फोटो वाले ऑप्शन पे जाके आप लोग को अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना होगा। अभी गाइस सेलेक्ट होने के बाद आप लोग देख सकते हो मार्क्स का ऑप्शन है, मार्क्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा एंड आप लोग को ये तीसरे वाले नंबर को ऑन कर देना होगा, यानी कि इसको सेलेक्ट करके यहाँ से अपने फ़ोटो को कुछ इस टाइप से मैनेज कर देना होगा एंड इसको नीचे वाले को अच्छे से खींच देना होगा जितना भी आप लोग खींचना चाहते हो, ठीक है। तो यहाँ से इसको सेव कर देंगे एंड इस फोटो को थोड़ा सा छोटा कर देंगे, ठीक है। छोटा करके इस ब्लैक वाले पार्ट में ऐड करना है अच्छे से आप लोगों को, ठीक है। ओके गाइस, तो इतना होने के बाद फ़ोटो को थोड़ा सा नीचे हम रख लेते हैं। अभी गाइस रखने के बाद यहाँ से आप लोग को ध्यान में क्या रखना है, की फ्रेम को कैसे यूज करना है, ठीक है। बहुत सारे लोग की फ्रेम को यूज नहीं कर पाते हैं, आप लोग अच्छे से देखोगे ना तो सबसे ज़्यादा प्रोसेस इसको की फ्रेम का यूज करना है, ठीक है। तो पहले फ़ोटो को रेशियो को यहाँ पूरे ऐड कर देंगे एंड गाइस ऐड होने के बाद ना आप लोग फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे देख सकते हो की फ्रेम का ऑप्शन है, तो पहला की फ्रेम आप लोग को यहाँ पे लगा देना होगा एंड गाइस फोटो को आपको स्लाइड करके ऊपर यहाँ पे ला देना होगा, ठीक है। अब इतना होने के बाद आप लोग को थोड़ा सा और वीडियो को बढ़ा लेना होगा, ठीक है। अब गाइस बढ़ाने के बाद दोबारा से की फ्रेम को यूज करना है एंड फोटो को हल्का सा ले जाके यहाँ बीच में ऐड कर देना होगा, ठीक है। अब दोबारा से वीडियो को थोड़ा सा बढ़ाएंगे एंड की फ्रेम को यूज करके फ़ोटो को भी यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे, ठीक है। अभी आप लोग देख सकते हो फोटो बिल्कुल इजीली लग चुका है, ठीक है। तो ऐसे अपने फ़ोटो को आप लोग इजीली लगा सकते हो। एंड दोबारा आप लोग को मैं बता दूं कि कैसे लगाना है। दोबारा से अब फ़ोटो मैं डिलीट कर देता हूं। दोबारा से अपने फ़ोटो को ऐड कर देना होगा। ऐड करने के बाद गाइस आप लोग यहाँ देख सकते हो मार्क्स का ऑप्शन है, मार्क्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तीसरे नंबर को ऑन कर देना होगा, ठीक है। अब अच्छे से अपने फ़ोटो को यहाँ पे कर देना होगा एंड इसको स्लाइड को हल्का सा इंक्रीज कर लेना होगा, ठीक है। अभी गाइस इंक्रीज होने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो लिरिक्स लग चुका है। सिंपल से इस फोटो को यहाँ पे ब्लैक वाले पार्ट में अच्छे से ऐड कर देना होगा, ठीक है।
अभी गाइस ऐड होने के बाद फोटो को पूरा रेशियो में रख लेना होगा। अभी गाइस रखने के बाद यहाँ पे की फ्रेम को यूज करना होगा, ठीक है। तो की फ्रेम को यहाँ पे यूज करेंगे एंड हल्का सा यहाँ बीच वाले पार्ट में ले जाएंगे एंड दोबारा से स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ की फ्रेम दूसरी बार लगाना है, ठीक है। अब यहाँ से बीच में इसे ब्लैक वाले पार्ट में ऐड कर देना है। अब फिर दोबारा से आप लोग को स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है, की फ्रेम पे क्लिक करके फ़ोटो को अच्छे से यहाँ पे मैनेज कर देना होगा, ठीक है। अभी देख सकते हो यहाँ पे की फ्रेम अच्छे से लग चुका है, ठीक है। तो ऐसे अपने फ़ोटो में इजीली आप लोग लगा सकते हो। बाकी प्रोसेस आप लोग को पता होगा कि कितना फ़ोटो ऐड करना है। जितना आप लोग को ब्लैक पार्ट यहाँ दिखेगा ना, उतने ब्लैक पार्ट में ऐसे की फ्रेम को यूज करके अपने फ़ोटो को अच्छे से लगा देना होगा, ठीक है। प्रोसेस पूरा वही है, आप लोग इजीली लगा सकते हो। वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। अगर आप लोग को फिर भी कुछ नहीं समझ में आता है तो इजीली कमेंट में पूछ सकते हो। एंड गाइस हमारे इंस्टाग्राम पर भी आप लोग एसएमएस करके पूछ सकते हो। तो आशा करता हूँ वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड गाइस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड गाइस इसका और मटेरियल ना मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, ईजिली वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस।